जय हिंजय भारत आजे गुजरात नाएक महान सपुत राजकवी कलापी एमना जीवन दर्शन ने आजे वातू करशू कवी कलापी ना जीवन ने जानी अजानी वातो करी एमना काईवियो एपन सरस्म जाना एमने पन थोड़ी थोड़ो आस्वादा पड़े मानशू कवी कलापी गुजराती साहित्यमा जेमनु प्रथोम हरोलमा नाम मुकी शकाई एमनी यादगार कृतियुमा कलापी नो केकारव शिकारी नो काईवियो रदय त्रिपुटी, विदाय, बिल्व मंगल, सार्शीवनमा एक प्रभाद वालीने निमंत्रण, नदीने सिंधुनो आमंत्रण, ग्राम माता कलापी, नव सवको कलापी नी पंगती कवी कलापी नू जीवन कलापी ना कैवियो कलापी विशे आजे आपडे अनेहिक महेती सांभलशु कवी कलापी नू अवे जीवन आपडे जोई सव्विश्मी जान्यवारी अधार्सो सुम्मोतिर लाठी नाराज दरबारगड मां त्यम शहर मां घरे घरे आमबाना पानना तुरनो बंधाना हता दरबारगडनी डेलिये ढोल ने श्रनाय ना सूर रिलाय ने गगन घजोता हता प्रसंक पने ओजतो लाठी ना राजा तक्त शीजी ने त्या बिजा पुत्र नो जन्म थयो अने ठेरे ठेर आजे आननना उच्सो आखु लाठी वधाविर योतु नाम पाइड़ू सूर शीजी ए सूर्शी एटले सूर्था निवाडी नो मिठो मोरलो राज कवी कलापी कलापी कै जन्मती उस कलापी नोता पन कवी थवा ना शिर्वादलै ने अउतर्या हता अन ए प्रजा वच्सल राजवी तेमस कवी बनीने रया राजवी तरीके तो लाठी नी प्रजायाद करेश से पन कवी तरीके समग्र गुजरात माटे तेव और समर्णी प्रेम कवी ने बनी रहा जेमनों जीवन टुकू मात्र 26 वरश पन सर्जन पट विशाल तेव आपना लाडला राजवी कवी सूर्शी जी तक तशी जी गोहिल उर्फे कलापी माटे कवीता ए उपासना उपनिशद्धी समान हती कवीताज एमनी भू और एज एमनी तरस एज एमनो वैभौ वासना साजना और उपासना बनी गया हाता मोटा भाय भाव शीवीनू नानी उमर माज घडा परती पड़ी जवा थी एमनो वसान थेलू अन्ने पिता अधार सो श्याशी देव लोग थया पशी सगिर वैस तेमना पर राजकार भारनी जवाब दार्यावी पड़ी अधार सो एठ्याशी मा माता रामबा मृत्यू पायमा त्यारे तो मात्र सूर्शी जीज नहीं पढा को लाठी राज्य घलभले उठियो तु कारण के राजा तक तशीजी ने पंजेर आपी ने बारी नाखवा मायवा अने राज माता रामबा ने पंजेर आपाईनू हतु आवी विश्यम में राज खटबट सूर्शी ने वारसा मामली हती जो के तेव आठ वरस ने उमर थी इटले के अधारसो ब्याशी थी अधारसो ने उसुदी राज कुट मा राज कुमार कॉलेज मा विध्या अभ्यास में टे रया तेमना लगन वक्ते पन कलापी राज कुमार कॉलेज मा जाता पंदर वर्ष नी उमरे तेमना लगन थया अन्य धार्सो निव्याशी नुवर्ष तेमना जीवन मा परिवर्थ नुवर्ष बनीने रयू राजपुतो माझे पन खांडा लगननी प्रथा कायम से कच राजजनु सुमेरी रोहा गाम एक कच राजजमा सवती मोटी जागीर हती जेनी कच ना बावन गामों पर आन प्रवडती हती राजजनु सरन स्विकारिय पन सत्ता नहीं ए रिते रोहा एक स्वतंत्र राजज समान हतु पोतानी कॉर्ड पोतानो जवयवट कच मा पहली वेली अंग्रेजी स्कूल और बाडिंग रोहा जागीरे शरू करियेती ए रोहा जागीरनाती जस्वी राज कोवरी रमाबा और कोटडा सांगानी ना कोवरी आनंदी बाने लए सूर्षी ना खांडा साथे गुगर माल बलदो साथे निवेली लाटी तरप रुमजुम रुमजुम करती अगल धपी रही हती कलापी नी सुचना हती के पहला रोहा वाला रमाबा पोखाए परन्तु कोटडा सांगानी ना राजबारी राजरमत्र मी गया अन्ने पहला पोखान अनंदी बा नियम यह हतु कि राणी पेली पोखाए तो पत्राणी बाने अन्ने रमाबा पत्राणी नविण्या त्यों कलापी ना वरस वो नहतो परन्तु रमाबानी महत्व काक्षापर पाने फरी गयू हतु एक घुगवाय उठिया अने त्याज रुपाना राज खटपट ना बीज अने दुराय कलापी नी आयुश्य नी रेखा अहें उल्लेक करो जरुरी से कि रमाबा पती करता आठ वर्ष मोटा हता सूर्शी सगिर्वईना होवा थी लाठी अंग्रेजोनी हकुमत एठळतू एटली राजकार भारनी तेमनी शिंता नोती बन्ने राणियो रमाबा साते रोहाली आवेली तेमनी दाशी मोंगी साथे तेओ राजकोट मा ब्यास सालू करता होवा थी त्या बंगलामा रहवानू राइक्यू राजकुमार कॉलेजे पन एरिते रहवानी रजा आपी अत्यार सुधीना सूर्शी जी एक कोई प्रकार नू अनोकु साहित्य प्रदान करू होई एवु नोंधानू न थी कॉलेज जीवन दरेम्या आंतेर के सवुद वरस्नी उमरे थोड़ी कलम सलावी होवानू उल्लेखापनने जोवा मले से बनने राणियो साथे जीवन सुख भेरुपसार थया करे से स्वरुपवान अने बुद्धी शाले रमाबात तरप सूर्शी जी नो वधारे जुकाव हतो आनंदिबा तेमने भोला लाक्ता अने मंगी पन वर्ष अधार सो निव्याशी महिनो डिसेंबर लाठी राजदरबारगडनों विशाल सो लगन पशी नो उच्षव असानक सूर्शी जीने मधूर कंटे कच्ची मा हलकनी गाती अने रासरमती एक सोहामने यूती नजरे पड़े अने कंट पन गीत ना बोल तेम नारदरिने स्पर्शी जाए से तेमने तरतस्त पास करी अने जानवा मलू के राणी रमाबा साथे रोहाती आवेली एमने दाशी से मोंगी तरफ एमनोवात सल्य भाव भरायो मनमा कैं गाठ बांधी मोको मलता पासे वोलावयने कयो मोंगी तु सरस गाय से हो चाल हूतने शुद्ध गुजराती शिखवाडू साहित्य जगत साक्षी से के मोंगी ने थोड़ा का समय मा तेमने पोतानी कवी ताओज नहीं पन सरस्वती संद्र जेवी महा नवल वांस्ती करिदी गाती करिदी कच्ची भाशा मा मात्र एक सन उचसार सांबळवा मले से कलापी ने मोंगी ने त्रेणे स, श, सनी ओलक आपी अने संध वसंतिलक मा गवड़ाईविव। मात्र त्रेणे महिना माज मोंगी आबद आत्मसाद करेली दू। बस पशी तो ये यात्रा आगल ने आगल धपती रही। अने अधार सो बानु सुधी मा तो मोंगी सूर्शी ना साहित्तिनू सौंधर ये बनवालागी। जो के आवरश मा कविये जे प्रेम कैवो लख्या त्यना केंद्र मा स्ने रागीनी राणी रमा बाज अता। त्यमना श्यब्दो। रमा हुँ तमने बहु सावसू। तमा रागमन पशी मारा दिल मा बे भाग थे गया। ये सांबलताज रमा बा सोकी जाए से। बे भाग एवा तेमना सवालना जवाब मा सूर्शी कहे से रमा सोको नहीं एक भाग साहित्यनों अने बीजो तमारों। पन पट्रानी तो आनंदी बाज नहीं। रमा बा अंदर थी उसले रहेला राज मोह ने तक मलता सपाटी पर लावा नो क्यारे सुकता नहीं। मतलबनी मुरत्व जोया खुशामत्मा खजाना त्यां। रमा मात्र पूर्ण प्रेम होय तो बदुश सक्य बने से। आपने मात्र प्रेम योगी बनी वडवाओना हात बले मेलवेली राजगादी करता, मारा स्वबले मेलवेली विद्या आगादी करता हज्जार दरज्य अने सुखद से। ज्णानाज आपनने आनन अने मुक्तिय पाविशके। राजा प्रेम खेला अने ग्णान पिपासो हता। राजाने मात्र प्रेम औने सत्य नितर्तो प्रेम जोईतो हतो, अने राणी रमाबाये समझी नशेक्या प्थवातो पोथे शेविले राज्य स्वारतनी साध्ना मा व्यस्त रहिने सूर्शी जीने माराशी वह जशे क्या इवा भ्रम माराशता रहया जियारे रमाबाए पुत्र प्रतापशी ने जनमाई पो त्यारे राज माता बनवाना और ता जाई गया ते ओगमे तेम करीने सूर्शी जी अने लाठी राज्य पर पोतानों प्रभुत्व स्थाफ वाईस ता हाता सूर्शी जी एम ने मात्र प्रेम योगी बनवा समझावता पंड्रमा बारदय थी नहीं बुद्धी थी काम करता हाता अने तेमना नशिब जोगे आनंदी बाये त्रण महीना पशिक कुवर जुरावर्शी ने जन्माय पो रिवाज एवो हतो के जे राणी प्रथम पुत्र ने जन्मा आपे ए राज माता बने ते थी हवे रमा बाहरास खटपट मा वदूरस लिवालाई जा मोंगी युआनी मा प्रवेशी अधार सो तानू सोरानू वर्ष तु मोंगी ना मन बुद्धी चितनो विकास जोईने ठाकोर सुषी जी खुबस प्रभावित थया अने कई आस्थी तो मोंगी नहीं तारू नाम रेशे शोबना हा शोबना शोबना मे तने जेम वाशी से तेम हवे तु मने वाँच तने मे माती माती पिंड अने पिंड माती पुतले बनावी हवे तु बनी मारी शोबना ए साथी ठाकोर साहेबनी शोबना प्रत्यनो वाजसल्य भाव प्रणई भाव मा पल्टानों अने रागनू पात्र बने से शोबना ने सरजाय से प्रणई त्रिकोंड प्रेम आम अडार सो बानू थी तेमनू साहित्य सरजन शोले कलाए खिलतु आपनने जोवा मले से तेम आपन एज वरष्टना गोवर्धन राव त्रिफाटे साथे एमने परिशय थयो पत्रव्य भ्यार नो परारम्थता तेमना साहित्य सरजन ने बढ़ मेलू अने एव आपनने जा अने जोवा मले से धीरे धीरे तेमनू साहित्य वर्थुल वत्तु जाये से मनिलाल नटु भायत्रेवे दी तेमने तेवो तेमना ज्ञानना गुरु मानता तेव प्रांत बलवन ठाकोर ललिजी भोला कवी मस्त कवी कान अने जटिल तेमने बालुनो समावेश अपनने अमाले से तेमने अंग्रेजी साहित्यकारो सेक्स्पियर, मिल्टन, गटे जिवा लेखकोने पन भरपूर वाईच्या अंग्रेजी साहित्यमा मन भरीने मायनू पन तेनी असर तेमना सर्जन पड़ पड़ेली जुवा मलती न थी अलबत तेमाती पेरणा मेलवी ने माला अने मुद्रीका अने नारीरदै जेवी नवलक थाओ लखी परन्तु तेमना सर्जन नू खरू प्रेरग बलतो एमना जीवन एमने बनी रयो हतू तेमने मात्र सवविश्वरष्णा आयूश्मा बस्सोने ओगण साइट कविताओ एटले के अंदाजे पंदर हजार पंग्तिवनो एक खंड अतो एमने उभो करेलो उर्मी काईवयो गजलो उत्यम गज्धनू सर्जन करी गुजराती साहित्य अने गुर्जर धाराने एमने अरपण करू एक विश्वरस्णी उमरे तेमने सत्तावार लाठीनू राज्यपद सोपाणू अने आपना कलापी लाठीना राजा बैन अंग्रेजोनो एवो नियम हतो के राजपद सोपता पेला राजाय समयना सुधी देश दर्शन करीने भारत देशनो वास्तविक परिसे मिलवू सूर्शीजी माटेते अत्यन आशिर्वाद समान साबित थयू देशना विविद विस्दारोनी माटीनी अनी सुगंद काश्मिर जिवा रमनी प्रदोश्योमा प्रक्रूतिनू पैपान अने पत्नी रमाबानो वियोग आत्रेने तत्वने कारणे रमांचित अने व्यत्थी सूर्शीजे प्रवास दर्म्यान गुरुने, मित्रोने अने पत्नी ने लखेला पत्रो गुजराती साहित्यनों अमुल्य खजानों बनी गयो अने अडार्सो स्वरानों थी तेमनु सर्जन मुद्रा आपनने उप्षियलू जोवा मले से उर्मियाघाद, प्रित्याघाद, प्रकृती, प्रणाई अने प्रभूती रस्प्रच येमनु साहित्य सर्जन विश्व एकेईना दर्शन करावे से अडार्सो सन्नु मां ते ओकवी कांतना संप्रकमायवा आ बदाय सर्जक्तत्वने कारणे अडार्सो सन्नु थी, अडार्सो अठान सुधी मां तेमने सर्जेला साहित्य मां शित्यर टका जिटलो सर्जन आगाला द्रिम्यान एमने नोंधायलो जोवा मले से जिटलो साहित्य प्रत्यराग तो एट रोज राज वैवट मां नहीं, सता पन तेमने प्रजाना सुख दुख मां साथी रया, तेमनी प्रजा वात्सल्य ग्राम माता काववे मां एमने जे उमेरी ते आपनने उभरेली देखाय से आवा रोजूर देमा राजवी नुहैयू रमाबा अने शोबना वच्चे जुलतु थयू, रमाबा जो प्राण से तो शोबना स्वास से, एक तरफ रमाबानी राज खटपट वत्ती जाय अने सूर्शी जी शोबना में थता जाय से, शोबना मां कविता अने कविता मां शो रमाब आये ए सबन क्याई थी एमने कोई जिग्य ये मंजूर्शय न होई ए पती ने श्पष्ट कही देशे के शोबनानों हाथ सूड़ी दियू परंतु सूर्शी जीनों जवाब तो हाथ सूडवा माटे रासपूत क्यारे कोईनों हाथ पकड़तो न थी रमा मारा प्रेमनों पड़गोवे शोबनास से औने जीली शके एम पने से हूँ तेने प्रेम करू सू औने ए प्रेमने सन्मान आपपाहू एमनी साथे लगन करेश रमाब आमाटे आवात अकल्प नहीं हती तेमने कयू के कोई काले सक्य न थी वो लगन थवार नहीं दो औन रमाबा सूर्शी जिन राम तरीके ने संबोधन करता ए पन आपने जोवा मले से कविरदै जंखायू अने सरीपड़ा आशक दो तुने न चाहू न बने कदी ए साहू सुतो साहिश बेई ने हूँ साहू नहीं तो नव कोई ने हूँ रमाबा पर जाने विजली पड़े पीर थी राज खटपट शिखी ने आवेला रमाबाये मनमा कई गाठ बांदी सूर्शी जी महाबलेश्वर गया के एमने रोहा थी राम जी खवास ने बोलावी शोबनावने तेमनी साथे परनावी दिदी अने ठाकोर ने महाबलेश्वर जान करी सूर्शी जी शीस पाड़ी उठ्या रमा तम्या शू करूं पन पंखी नी उपर पत्थर भेकाए गयो हतो भग्न रदैना कलापी नी कलम में थी आशू सरी पड़ा शोबना तरप थी मनने पासु वालू काई सक्य नहतू दिल पर अस्य बोज साथे कवी नो काईवी विलाप वदी गयो हवे जोवा माले से प्रणे वेराग्य थी रड़ता कलापी विलाप मा प्रेम नो अलाप करता कलापी सत्य स्विकार वाती प्रेम ने उपासना अने उपनिशद मा बनी जाये से एव उस्विकारी समाधान शोत्ता कलापी कवी राग माती त्याग तरफ वले से अरे आईश्क क्या थी थयो अमारे हाथ मा शुआयो अने ए दुख दिल दर्दने गाता जिगर ने आहमा लाता बस पशीतो प्रजाना दुखो सामले पोताना वेदना माथी प्रवीन सागर प्रग्टे अने क्यादारो पन गुंजे अडार सो सन्नु सत्तानों समय हतो भावनगर ना जिवन लालने प्रेश्मा तेमना काईव्यो संगरह वे सापवा माटे कवी ना खास मित्र बालु इब धाय काईव्यो लावे से संपादन बालु ये मदुकर नो गुंजारो राखिये तो कवी जवाब आपे से बालु पना मा रदय नो गुंजारो क्या से अज्य एक मित्रे सुचन केरू के बापू तमारू तखल्लुस कलापी राखिये अने संगरह नो नाम राखिये कलापी नो कैकारो बस्त्यार्थी लाठी ना ए के साहित्य जगत्मा उलखावालाई जा पन हजु इतियास करवत बदलवा थन घनी रयोहतो शोबनाना विरहमा अग्नीमा शेकाय रहेला कलापी फिलोसोफी विदान इश्वर प्रभोविरह प्रभोसम्रण अनन अनन अध्यत्ममा स्राध परोवाना प्रयास करिवी यहाता त अने नरक माथी सोडाव पत्रवांशी कलापी ने आघात लागे से खुबज विचार केरो पशी कलापी पोताना निर्णे जाहर करे से उशोबनाने दुखी थवा नहीं दो और हुँ तेने सोडाविश और तेनी साथे लगन पन करिश कलापी न आ निर्णे थी राणे वास सहीत दरबारगट मां हसमशी गया रमा बाने तो तेमने साथ नोतो पन कुशलकार भारी ताथ्या साहबे तेमनी साथे रया अने अधार सो अठाणु मां कलापी प्रीतमा शोबना साथे लगन करे से लगन मां पुरोहिच से पन अगनी न थी पुस्तकनी साक्षिय बनने फेरा फरे से काका जश्वन शीन आशिर्वाद वाप वहाजर रता कवी कांतने पत्र लखीने कलापी जणावे से के दरद वत्ता मार्या सहस करूज पेडू से रमा बाये आघाहत मा थी कलवले एटले तेमना अंगत सची कुरुष्ण लालने कोई पंडित आ लगनने पड़कारवा आदेश आपे से पशी घणी खटपट पशी पन तेमनो हाथ हेठो पड़े से अहीं कलापी जे बेनू तेना थी खुबस खुश अता लगन थी पन संतुष्ट अता शोबना हवें खुबस खुश सु तुमारामा आने मारी कविताओमा ओगले लिये शे पन तने संबो दिने नहीं लकू पेला रमा माटे लेख्यू हतू हवेश्वर माटे रस्योग पशी हवे श्योग प्री के प्रभू नहीं प्रिया औने प्रभू ना प्रिया वी ना प्रभू केम पमाशे ओर मा के वास ने के ओ अन प्रभू इच्छा ए खट-पट माज रूकाये लि रही अने पिडा मारे आपने सवन करी ए मारी गमेटली उपेक्षा करशे पन सहीलेव एज प्रेमनो सन्मान से अवे वेद्नानों विले थयो से अवे विलाप नहीं प्रेम अने प्रभुन आलाप अने एक दिवस नडियाथ थी तार आवे से ओ मनिलाल गया कलापी शूक माडू भी गया तेमनी साथेना साथ वरष्णा सबन मा कलापी साज जनमनों ग्णान प्राप्त करियो हतू तेमने ज कलापीने राजधर्म समझावी गादीन सोडवा कयो हतू ए मनिलाल नथु भाय त्रिवेदी शिंधायवा अने एक रातरे शूबना साथे नवका विहार करता तेमने याद मालेचू जयाजा नजर मारी ठरे यादी भरीतियां आपनी बहुँज विश्व फेमस आकवीता से अत्यार सुधी कलापीना दिवसो अने रात्रिवो बेराणिवो वच्चे वेचायला हता शूबना साथे ना लगन पशी त्रण दिवस शूबनाना बे दिवस रमाबाना अने बे दिवस आनंदी बाना अने पासू जमवानू तो रमाबाने रसोडेज आठ मी जून वर्ष ओगनी सू शूबनाना सानिध्यमा कलापी रमाबाना महलमा जता पेला शूबना आ राजपाट सोडी ने इवा रागमा रंगाय जईए कि आपना सर्व कर्मो कर्मो न रहे बस सूरजना एक किरन थी जेम बधाय अनकार दूर थाए एम कारण के धरेक सबनने एक आयुश वय से शेवटे कुद्रत तो बधाय ने सुटा करती जईशे शूबना हूँ बहु बोली गयो नहीं साल हूँ जाव रमापासे राह जोती एशे जवानु मन्तो नथी थतू पन शू करू जवुस परशे फरस्षे मारा जोगी ठाकूर सुखे शिधाओ अने फरस्मा प्रेमने पन परोजो शोबनाय विदायापता कलापी ने कयू पन त्यने क्या खबर हती के कालना गर्व माशू सुपाय लोशे तेनी पासे थी त्यना प्रान प्री नी ए आख्री विदाय बनी रहेशे आवी गयाराम रमाय त्यमने ओरडे कलापी ने आवकार ताकायू आजे तमारा माटे मे मारा हाथे पेंडा बनेवा तमने भावे से तमे मारू किटलू ख्याल राखो सो रमा रमा तमे सांबिलू से ने के उरास पाठ सोड प्रतापशी कोवरी रमनिक बा अने जोरू बा आपने बधाज ना राम ना बालकोजू ना ना से तेमने राज किलवने आपवाईनी बाकी से अने उप्रतापशी ने युराज पदे जोवा मागू सु राम सोडो एब दी वातो अने पेंडो आरोगो एम कही रमाबाए कलापी ना मधामा ना ख्यू आग्रह करी ने गनत्री पुर्वक त्रण पेंडा तेमने तेमना राम ने खवडावी दी थोड़ी का ख्षणों मा पेंडा ने पोतानी असर बतावानू शरू करी दी थू कलापी बेशेनी अनुभवा लग्या एमने रमाबाने कई असानक ओ आ सूक रमा हवे तो पेट मा सूक आवे से रमा मने कईक थाई से दीमे दीमे मुर्षा मुझ मगजने चुम्बन करे आहा मुगातो ते अनुभवी शकुसू सूक आवे रमा मने लागे से अवे जोवास अल्यू जिगर मुझ साक्षात हरी ने नहीं तेनी कोई प्रक्रूती कशो रो कशो कशो शो सूर पूरे जेर हला हल जेर शरीर मा फेला तुझ आई से वैदराजे घी पीवडावी ने शरीर मा थी जेर काढवाना करेला सूसन्य रमाबा सवना आसरे ने वच्चे भगावी दे से नजिक ना शेहरो राजकोड के भावनगर डॉक्टर ने आउता कल्लाक उलागी जाए से अने पौसे से त्यारे कलापी आखरी स्वास लेता कहे से हुँ जावसू हुँ जावसू त्या आवशो नहीं कोई नहीं सोशो दिवान बांता त्या भावशो नहीं कोई सव खुश रहो जयमा खुशी हुँ जया खुशी ते हुँ करू एह तू आशू थयू ए पुश्यो कोई नई अनि नव मी जून उगणी सुना रोज ए सुरता निवाडी ना मिठा मोरला पोता निकला कायम ने माटे संके लिली थी आवा कभी कला पिना जीवन दर्शन निवाड में आजे तमने करी कोई अजूक्त शब्द बुलाए गयो हो है तो आपनो बालक जाने क्षमाप्षू अस्तू जये